क्या आज से भारत में बैन हो जाएंगे फेस्बूक वाटसिप समित ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जानिए क्या है केंद्र की नई गाइडलाइन अज इस वीडियो में आप लोगों को सोशल मीडिया से रिलेटेड बहुती बड़ी इंफॉर्मेशन बताने वाली हूँ तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट सक देखिएगा वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शे सब्सक्रेब जरूर करिएग दर असल कल की तारीक यानि के 25 मई को केंदर सरकार की नई गाइडलाइन को मंजूरी देने की डेडलाइन समाप्त हो गई है वहीं अब केंदर की नई इंटरमीडियरी गाइडलाइन को लागू नहीं करने वाले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भारत में बैन यानि की प्रतिबंद किया जा सकता है टुटर ने मागा समय जी हाँ दोस्तों वहीं इस गाइडलाइन की डेडलाइन खत्म होने से पहले सोशल मीडिया जाइंट फेसबुक ने अपने बयान ने ये कहा है कि वह सरकार की नई गाइडलाइन का सम्मान करती है और इसे लागू करने के ल मांगा है वहीं भारते ट्विटर कहे जाने वाले कू एप सरकार की गाइडलाइन को लागू कर दिया गया है हो सकती है कारवाई आप लोगों को मैं बता दूं कि इस सल फरवरी में केंद्र सरकार ने सोशल मेडिया प्लेटफॉर्म के लिए दिशा निर्देश जारी किये थे ऐसा खबर आ रहा था कि आठ फरवरी से वाट से बैन हो जाएगा लेकिन उसमें बैन नहीं हो पाया था केंद्र ने इस गाइडलाइन को लागू करने के लिए तीन महीने का समय भी दिया था लेकिन कू एप के अलावा दूसरे प्लेटफॉर्म से इसे लागू नहीं किया ह जानते हैं तो केंद्र सरकार तहरा जारी कि ए गए गए गायं के मताबित सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भारत में नोदल ओफिसर रिफिपर केнок सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को एक मंतली रिपोर्ट जारी करनी होगी जिसमें शिकायतों और उनके निप्टारों की जानकारी देनी होगी यही नहीं किन पोस्ट और किन कंटेंट को हटाया गया है इसकी क्या वज़ा थी यह सारे चीज़ों को भी बताना होगा सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के पास इंडिया का फिजिकल एड्रेस होना चाहिए जो कंपनी के मुबाइल एप और वेबसाइट पर दर्ज होना चाहिए 24 घंटे में रेजिस्टर होगी शिकायत जिहां दोस्तों कई नई गाइडलाइन के तहर शिकायत के 24 घंटे के अंतर दिनों में उसका निवारन करना होगा तो दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शे सब्सक्राइब जरूर करिएगा मैं मिलती हूं आप से अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए जैन बंदे मात्रव